नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। साथियों, हम सभी लोग लगातार कृषि प्राविधिक सहायक के परीक्षा की तैयारी के लिए कुछ न कुछ लगातार करते जा रहे हैं। हम लोगों का प्रयास निश्चित तौर पर रंग लाएगा अगर कदम से कदम मिलेंगे आपके और हमारे एक साथ। साथियों, लगातार परिश्रम करने से, लगातार पढ़ने से फल ज़रूर मिलता है, हल ज़रूर मिलता है। कहते हैं कि हर समस्या का हल और परिश्रम का फल देर से सही पर ज़रूर मिलता है। और आपके इतना सब्र कौन करता है? 2013, 2018, अब जाकर के 2023 पंचवर्षीय योजनाओं की तरह ही हमारी ये वैकेंसी है जो लगातार आ रही है, बहुत धीरे धीरे आ रही है। साथियों, मैं हमेशा आप सभी से कहता हूँ, जितना हो सके प्रयास करिए, जितना हो सके धरना दीजिए, बातचीत करिए, कृषि मंत्री के यहाँ ज्ञापन दीजिए, लेकिन पूछिए कब? मार्च तो आ चुका है, अब कब? आप लोग पढ़ाई भी करते रहिए और साथ ही साथ आप यह भी प्रयास करिए, जितनी जल्दी वैकेंसी आए उतना बेहतर रहे। यहाँ पर एक संशय हमेशा आप सभी के मन में रहता है दोस्तों, वह संशय यह है कि आखिर सिलेबस में क्या पूछेगा। देखो तो आप आप हर जगह देखिए, कहीं कैसी पढ़ाई क्यों ना हो, लेकिन हम सभी लोग आपके सभी दोनों सिलेबस को साथ लेकर के चल रहे हैं। मतलब हम लोग आप सभी के कृषि विज्ञान को भी और जनरल जो अधीनस्थ का सिलेबस होता है उस सिलेबस को भी, इन दोनों को हम लोग साथ लेकर के चल रहे हैं और लगातार साथियों हम लोग अपनी पढ़ाई लिखाई को आगे बढ़ रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। उसी कड़ी में आज मैं फिर से आप सभी लोगों के बीच में आया हूँ। बात करेंगे हम सभी लोग प्रमुख क्रांतियाँ जो कि कृषि संबंधित होती हैं, और बात करेंगे हम लोग आज यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कुछ महत्वपूर्ण दिवस के बारे में जो कि कृषि से संबंधित, जैसे विश्व वन दिवस कब है, जल दिवस कब होता है, पृथ्वी दिवस कब होता है, मौसम मौसम दिवस कब होता है, गाजर दिवस कब होता है, आर्द्रभूमि दिवस कब होता है दोस्तों, या फिर विश्व विज्ञान दिवस कब होता है और पंचायती राज दिवस कब होता है। तो बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे, सारे पर हम डिस्कस दोस्तों करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं बिना समय लगाए दोस्तों। सबसे पहले बात करेंगे कृषि संबंधित क्रांतियों की। तो यहाँ जो कृषि संबंधित क्रांतियाँ हैं, कृषि संबंधी क्रांतियाँ या कृषि संबंधित क्रांतियाँ, कृषि संबंधित क्रांति दोस्तों जो होगी, हम लोग इसके विषय में बातचीत करेंगे। देखो, अगर हम क्रांतियों के विषय में बातचीत करें तो यहाँ पर आप लोग सबसे पहले भाई हम बात करेंगे गोल क्रांति के बारे में। दोस्तों, गोल क्रांति के बारे में आप सब जानते होंगे कि पोटैटो गोल क्रांति का हिस्सा है दोस्तों। क्या दोस्तों? जो पोटैटो, ये गोल क्रांति का हिस्सा है, क्योंकि देखो गोल तो आलू ही होता है ना, तो आलू का उत्पादन अगर हम देखें तो जो हमारा देश भारत है साथियों, हमारा भारत देश आलू के उत्पादन में चाइना के बाद सेकंड नंबर पर आता है। दोस्तों, हम लोग क्या हैं, चीन के बाद दूसरे स्थान पर है आलू के उत्पादन में। पता पहले हम लोग इतना अधिक आलू का उत्पादन दोस्तों नहीं करते थे, लेकिन जब गोल क्रांति का आगमन हुआ तो साथियों जो गोल क्रांति जब आई तो देखो गोल क्रांति, गोल क्रांति तो कहेंगे आलू से संबंधित, आलू से संबंधित। जब साथियों गोल क्रांति आई ना, तब जाकर के आलू के तरह तरह की नई नई प्रजातियाँ विकसित की गई। साथियों, ऐसी प्रजातियाँ जो 12 महीने उत्पन्न कर जा सकती थी और जो हर मिट्टी में हो सके। तो इतने सारे डेवलपमेंट के बाद तब जाकर के आलू के उत्पादन में आज दोस्तों फर्स्ट कौन है? फर्स्ट चाइना दोस्तों। फर्स्ट कौन है साथियों? फर्स्ट कौन है? चाइना है। और सेकंड दोस्तों कौन? सेकंड अपना इंडिया दोस्त। अगर देखा जाए उस तरह से अपने इंडिया में, तो इंडिया में उत्तर प्रदेश आलू के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है दोस्तों, प्रथम स्थान। तो जो गोल क्रांति है साथियों वो संबंधित होती है किससे साथियों? ये संबंधित है आपके आलू के उत्पादन से। इसके बाद देखें आप सभी लोग नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है सदाबहार क्रांति। तो प्रिय मित्रों, सदाबहार क्रांति कौन सी क्रांति है? अगर इस पर विचार करें सदाबहार क्रांति, तो दोस्तों अगर मैं इस पर बातचीत करूँ आप सभी से तो जानते हैं किसानों को भिन्न भिन्न बैंकों के माध्यम से, नाबार्ड के माध्यम से दोस्तों, या फिर सहकारी बैंक के माध्यम से दोस्तों, या फिर जो सामान्य बैंक है उनके माध्यम से किसानों को, किसानों की खेती को साथियों बढ़ावा देने के लिए जो लोन दिलवाते साथियों, यानी मिट्टी को साथियों, मिट्टी को उन्नतशील बनाने के लिए, किसानों को कृषि यंत्र दिलवाने के लिए, किसानों को हार्वेस्टर दिलवाने के लिए, यह जो है एक दोस्तों क्रांति है। तो कहेंगे किसानों को को लोन दिलवाना, को लोन दिलाना। साथियों, और हम कह सकते हैं इसके बारे में, कहेंगे हार्वेस्टर दिलवाना, हार्वेस्टर दिलाना। दोस्तों, या फिर कहेंगे मिट्टी मिट्टी को उन्नत बनाना। इन सबके अंतर्गत जो क्रांति आप देख रहे हैं उसे कहते हैं सदाबहार क्रांति। पहले वास्तव में ना तो हमारी अर्थव्यवस्था इतनी अच्छी थी कि किसानों को लोन मिल सके, लेकिन अब देखिए खेती करने के लिए किसानों को सरकार द्वारा अलग-अलग इंटरेस्ट दोस्तों, अलग-अलग जो है लोन जो है दिया जाता है। दोस्तों यह आती है आप सभी की रेनबो। दोस्तों इसको हम कहते हैं, दोस्तों इनको हम कहते हैं दोस्तों सदाबहार क्रांति। ओके साथियों आगे बढ़ेंगे। अब दोस्तों हम बात करेंगे सबसे पहले यहां पर हरित क्रांति के बारे में। साथियों आप जानते हैं हरित क्रांति क्या है। नंबर थर्ड हरित क्रांति। साथियों ये क्रांति जो है संबंधित हो, संबंधित है हरित क्रांति दोस्तों, यह संबंधित है खाद्यान्न के उत्पादन से, खाद्यान्न उत्पादन से, उत्पादन से। और इस क्रांति की शुरुआत 1966, 1967 के आसपास की गई थी। नॉर्मन ई बोरलाग, कहेंगे 1966 से 1967 नॉर्मन ई बोरलाग साहब ने क्या किया था, इस क्रांति की साथियों शुरुआत की थी। नॉर्मन बोरलाग साहब ने दोस्तों इस क्रांति की शुरुआत करी थी। जानते हैं इस क्रांति का प्रभाव यह पड़ा कि गेहूं की खेती हम लोगों के पहले की अपेक्षा काफी सुधर गई है। आप देखिए पहले की अपेक्षा जो गेहूं की खेती है वो हम लोग अलग ढंग से, अलग पैमाने पर, अलग तरीके से करते हैं। लेकिन धान की फसलों पर साथियों बहुत दोस्तों इसका इफेक्ट अभी नहीं आया है। दोस्तों अब देखिए दोस्तों आगे हम बात करेंगे श्वेत क्रांति की। सब जानते होंगे आप लोग कि क्या होती है श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति, अगर इस क्रांति पर विचार विमर्श किया जाए श्वेत क्रांति पर, तो साथियों ये ऐसी दोस्तों क्रांति होती है जो अंडे के उत्पादन, कहते हैं जो अंडे के, जो अंडे के उत्पादन से संबंधित दोस्तों, इसको हम कहते हैं श्वेत क्रांति। दोस्तों आप जानते हैं, सॉरी दोस्तों ये होती है दूध से।
दोस्तों यह होती है दूध संबंधित, न कि अंडे से। तो जो श्वेत क्रांति दोस्तों इसको बोलते हैं व्हाइट रेवोल्यूशन। दोस्तों ये कहते हैं इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौसठ दोस्तों पैंसठ में हुई थी। कहेंगे दुग्ध उत्पादन से संबंधित, दुग्ध उत्पादन, तो दूध का जो उत्पादन है, दूध के उत्पादन से संबंधित, से संबंधित थी दोस्तों ये। और जानते हैं इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौसठ से उन्नीस सौ पैंसठ में हुई दोस्तों, ठीक है ना। और कहते हैं जब इसकी शुरुआत हुई थी 1964 टू 1965 दोस्तों, उस समय दूध के उत्पादन में हम लोग इतने अग्रणी नहीं थे। पर दोस्तों आज देखिए साथियों, आज देखिए साथियों, आज देखिए इसको हम कहते हैं ऑपरेशन फ्लड, जानते हैं साथियों। और जान इस समय क्या हुआ साथियों, इस समय वही चलाया गया ऑपरेशन फ्लड। और जानते हो उसके बाद से क्या हुआ, हम लोग दूध के उत्पादन में अग्रणी बन गए साथियों। तो देखिए हम क्या हैं, दूध के उत्पादन में अग्रणी देशों में से शामिल हैं, ठीक है। तो ये है आपका दुग्ध के, दूध के उत्पादन से संबंधित। दोस्तों आगे बात करेंगे और डिस्कस करेंगे पीली क्रांति के बारे में। दोस्तों साथियों हम बात करेंगे पीली क्रांति के बारे में, जिसको हम बोलते हैं येलो रेवोल्यूशन। पीली क्रांति, पीली क्रांति। दोस्तों अगर पीली क्रांति के बारे में बात करें, इसको बोलते हैं येलो रेवोल्यूशन। जानते हो तेल और तेल व तिलहन, तिलहनी फसलों से संबंधित, फसलों से संबंधित, से संबंधित। तो यहां पर जो ये रेवोल्यूशन है, ये तिलहन आप जानते हैं वर्तमान समय में सोयाबीन है, सैफ्लावर है, सनफ्लावर है या ग्राउंड नट है, यानी कि मूंगफली, कुसुम, सूरजमुखी, सोयाबीन, सरसों, आज हम लोग इन सब का तेल इस्तेमाल करते हैं, अरंडी साथियों हर जगह पर, ठीक है ना। इनके तेल से ब्यूटी सोप से लेकर के हमारे, हमारे घरों में भोजन तक बनता है। दोस्तों यहाँ जो पीली क्रांतियां होती हैं, दोस्तों पीली क्रांति का उद्देश्य यही था कि हमारा भारत देश तेल के उत्पादन में आत्मनिर्भर बन जाए, यानी हमारे देश को किसी अन्य कंट्री से तेल का निर्यात न करना पड़े। आप जान सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अगर तेल हम किसी से, दोस्तों अगर तेल किसी से आयात न करना पड़े, दोस्तों अगर हम तेल किसी से आयात करेंगे तो जाहिर सी बात है हमारा खर्चा दोस्तों बढ़ जाएगा, ठीक है ना। तो हर चीज हम आयात नहीं कर सकते हैं, इसीलिए साथियों क्या किया गया, तेल के आयात को कम करने के लिए और हम सभी को निर्भर बनाने के लिए, यह क्रांति शुरू हुई थी। और साथियों आपको पता होगा कि 1930, 1913 से लेकर के 1914 में, 1913 और 14 में रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन हुआ था तिलहन का, लगभग 32.9 मिलियन टन तिलहन दोस्तों उत्पादन हुआ था उस समय। तो साथियों आप समझ सकते हैं कि दोस्तों ये कितनी बड़ी दोस्तों बात थी। साथियों आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं हम लोग दोस्तों नीली क्रांति के बारे में। नीली क्रांति साथियों क्या है नीली क्रांति, किसको हम कहते हैं ब्लू रेवोल्यूशन। तो यहां देखें सभी लोग नीली क्रांति, नीली क्रांति इसको हम कहते हैं ब्लू रेवोल्यूशन। अगर साथियों हम इस पर बातचीत करें तो देखिए यह जो है मछली उत्पादन, मत्स्य के उत्पादन से संबंधित, के उत्पादन से संबंधित, से संबंधित, संबंधित। तो मछली के उत्पादन से संबंधित साथियों अगर इसके बारे में बात किया जाए तो देखिए मछली का जो उत्पादन है हमारे देश में बहुत अधिक मात्रा में होता है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे राज्य के लोग हैं, ऐसे बहुत सारे समुदाय के लोग हैं जिनका जो, जो दोस्तों भोजन जो है, भोजन के रूप में मछलियों को अधिक पसंद करते हैं। कहीं न कहीं मछली सभी प्रकार की आवश्यक अमीनो अम्ल, good fat, good protein, magnesium, calcium, sodium, इन सबका आयरन, इन सबका एक अच्छा स्रोत है। इसीलिए यह बहुत से लोगों का पसंदीदा भोजन है। तो कहीं ना कहीं अगर सब लोग शाकाहारी ही रहेंगे तो खाद्यान्न से उनकी पूर्ति नहीं हो पाती है। साथियों यहाँ पर जो नीली क्रांति है, यह नीली क्रांति मछली के उत्पादन से संबंधित होती है। देखिए इसी के बाद क्या हुआ साथियों, नीली क्रांति चलाने के बाद सन 1930 से 1914 में, उन्नीस सौ तेरह से चौदह चौदह में रिकॉर्ड तोड़ लगभग पंचानवे दशमलव आठ लाख टन, 95.8 लाख टन मछली का साथियों उत्पादन हुआ था। और साथियों आप जानते हैं दोस्तों, कहते हैं कि हम लोग भारत, भारत मछली का, मछली का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक दोस्तों, दूसरा सबसे बड़ा, सबसे बड़ा उत्पादक देश है, सबसे बड़ा, बड़ा उत्पादक देश है, उत्पादक देश दोस्तों। मतलब हम लोग करंट टाइम में मछली के उत्पादन में सेकंड नंबर पर हैं। तो कहीं ना कहीं इस क्रांति का इसमें बहुत बड़ा रोल है जो नीली क्रांति दोस्तों। दोस्तों आगे हम बात करेंगे यहां पर गुलाबी क्रांति के बारे में। गुलाबी क्रांति जिसको हम कहते हैं पिंक रेवोल्यूशन। देखो जो गुलाबी क्रांति हमारी है ना, ये किससे संबंधित दोस्तों, तो यहां आपको जानना पड़ेगा झींगा और प्याज कहेंगे गुलाबी क्रांति। साथ ही जो गुलाबी क्रांति है पिंक रेवोल्यूशन, गुलाबी क्रांति, तो ये क्रांति संबंधित है किससे? झींगा। दोस्तों प्राण जानते सभी लोग, प्राण एकदम आप लोग जानते होंगे, प्राण दोस्तों इसको हम बोलते हैं झींगा। दोस्तों ये क्या है? ये होता है झींगा। तो झींगा के उत्पादन में, ठीक है दोस्तों, इसको हम बोलते हैं श्रिम्प। साथियों इसको हम श्रिम्प भी कहते हैं, इसको हम दोस्तों बोलते हैं झींगा, ठीक है ना। दोस्तों झींगा के उत्पादन में, झींगा साथियों कहते हैं, देखिए दोस्तों ये झींगा देखिए होता है, ये देखो दोस्तों ये झींगा होता है, बहुत लोग इसको बहुत चाव से खाते हैं। तो इस झींगे के उत्पादन में कहते हैं कि इस जो है पिंक रेवोल्यूशन का बहुत बड़ा दोस्तों योगदान है। देखिए ये झींगा होता है, देखो वैसे पिंक दिख भी रहा है ना, वैसे ही तो कहेंगे यहां पर झींगा और प्याज, झींगा तथा प्याज, तथा प्याज के, के उत्पादन से संबंधित, के उत्पादन से संबंधित। दोस्तों क्या है? तो ये है आप सभी का, जिसको हम कहते हैं दोस्तों गुलाबी क्रांति। और साथियों कहते हैं अगर देखा जाए ना तो दोस्तों झींगा के उत्पादन में, देखो झींगा उत्पादन दोस्तों जो होता है ना, झींगा उत्पादन में हम लोग प्रथम स्थान पर है दोस्तों। झींगा उत्पादन में प्रथम, में प्रथम दोस्तों कौन है? ये हमारा दोस्तों देश इंडिया है। तो हम लोग झींगा के उत्पादन दोस्तों प्रथम स्थान रखते हैं। तो यह भी आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है। गुलाबी क्रांति क्या है? ये झींगे के उत्पादन से संबंधित है। दोस्तों आगे हम बढ़ते हैं साथियों, ये है काली क्रांति। साथियों काली क्रांति इसको बोलते हैं ब्लैक रेवोल्यूशन। देखो क्या होता है काली क्रांति। अच्छा आप जानते हैं कि पूरा विश्व समुदाय काफी काफी समय से साथियों काफी समय से अरब देशों के प्रति बहुत झुका रहता है साथियों, इसलिए ना कि जो गल्फ कंट्रीज हैं वहां पर पेट्रोलियम का उत्पादन खूब होता है। और आप जान सकते हैं कि हमारे लिए पेट्रोलियम बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम लोग हमेशा पेट्रोलियम का ही इस्तेमाल करते हैं साथियों, ठीक है ना, अपने हर एक स्थान, चाहे वो डीजल हो, पेट्रोल हो, केरोसिन ऑयल हो, इन सब का इस्तेमाल दोस्तों हम लोग करते हैं। तो देखो आ, हमारे इंडिया में एक नया अनाउंसमेंट हुआ है कि हम लोग अपने पेट्रोल में साथियों 90% पेट्रोल, या दोस्तों यूं कहें कि 87% पेट्रोल पेट्रोल प्लस इसमें 13 परसेंट के अप्रॉक्स एल्कोहल, साथियों इसमें दोस्तों क्या है दोस्तों, इसमें एल्कोहल दोस्तों मिलाया जाए और दोस्तों इससे क्या बन, दोस्तों इससे बन जाएगा एथेनॉल, दोस्तों इससे बनेगा एथेनॉल और इसी एथेनॉल का इस्तेमाल करेंगे अपने मोटर वाहनों में। देखिए एथेनॉल के निर्माण हो जाने से कहीं ना कहीं हमारे लिए पेट्रोल उतना महँगा नहीं पड़ेगा, 10 परसेंट दोस्तों सस्ता पड़ेगा। तो यहाँ पर जो काली क्रांति है साथियों, काली क्रांति से ही, काली क्रांति दोस्तों इससे ही संबंधित होती है। तो कहते हैं पेट्रोलियम और खनिज तेल का उत्पादन, कहेंगे पेट्रोलियम, पेट्रोलियम तथा तथा खनिज तेलों, खनिज तेलों के उत्पादन से संबंधित, तेलों के उत्पादन से संबंधित, से संबंधित। साथियों क्या है ये दोस्तों, ये आपकी होती है कौन सी क्रांति दोस्तों, ये आपकी होती है काली क्रांति। साथियों कैसे, देखो इसी के तहत हम लोग क्या कर रहे हैं, पेट्रोल में एथेनॉल मिलाकर दोस्तों क्या कर रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है बहुत अपना फायदा कर लेते हैं। दोस्तों आगे क्या है, आगे है दूसरा क्रांति जिसको हम कहते हैं ग्रे रेवोल्यूशन। साथियों दोस्तों ये क्या है, यह है दूसर क्रांति। दूसर क्रांति ये कौन सी क्रांति है, ग्रे रेवोल्यूशन। ग्रे रेवोल्यूशन देखो अगर मैं इसकी बात करूँ साथियों, अगर मैं इस क्रांति की बात करूँ तो आखिर ये कैसी क्रांति है, ग्रे रेवोल्यूशन कैसा कैसा होता है, तो यहाँ पर आप साथियों समझिए इसके बारे में ध्यान से। कहते हैं दोस्तों ये ऐसी क्रांति है साथियों, ऐसी क्रांति है जिसके तहत हम लोग आज फर्टिलाइजर के निर्माण में कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर हो चुके हैं। साथियों पहले इतनी मात्रा में हमारे यहाँ फर्टिलाइजर नहीं हो रहे थे। ओके, तो दोस्तों कहते हैं कि उर्वरकों के उत्पादन से संबंधित, उर्वरकों के उत्पादन से संबंधित, के उत्पादन से संबंधित, से संबंधित दोस्तों क्या है, यह आपकी होती है दूसर दोस्तों, यह होती है आपकी दूसर क्रांति। दोस्तों जानते हैं इसी कारण से आज कहीं ना कहीं साथियों हमारे यहाँ क्या हो रहा है, 25 मिलियन टन के आसपास, 25 मिलियन टन, 25 मिलियन टन के आसपास आज हमारे देश में फर्टिलाइजर हो रहा है और कहीं ना कहीं हम लोग इस क्षेत्र में आज आत्मनिर्भर होने की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। दोस्तों साथियों आगे बढ़ते हैं, साथियों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा सिल्वर रेवोल्यूशन, इसको हम कहेंगे रजत क्रांति। साथियों, ये हमारा है सिल्वर रेवोल्यूशन। अगर इस क्रांति पर बात करूँ साथियों, ये ऐसी क्रांति जो कुक्कुट पालन से, जिसको हम कहते हैं अंडा या मुर्गी के उत्पादन को बढ़ाने वाली क्रांति दोस्तों, जानते हैं साथियों, आपको पता है कि भारत जो है, भारत वर्तमान समय में भारत का जो आंध्र प्रदेश राज्य है, वह राज्य अंडे के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। साथियों कहते हैं, देखिए यहां पर अगर देखा जाए तो हमारा जो इंडिया है ना, हमारे इंडिया की 55 साल की मुर्गी दोस्तों, या फिर कहते हैं हमारे दोस्तों हमारे इंडिया के दोस्तों लगभग कहते हैं दोस्तों कि लगभग दोस्तों एक मुर्गी साथियों मतलब एक मुर्गी 55 अंडे देती है, 55 से पैंसठ अंडे। यानी कि हमारे इंडिया की एक मुर्गी एक साल में 55 से पैंसठ अंडे देती है। वहीं अगर देखा जाए अमेरिका में तो भैया अमेरिका की एक मुर्गी दो सौ पंचानवे, दो सौ पंचानवे अंडे देती है भाई। तो कहीं न कहीं जो अमेरिका है अंडे के उत्पादन में बहुत ज्यादा साथियों हम सभी से कहेंगे अंडे व अंडे व मुर्गियों के, तो कहेंगे अंडे व मुर्गियों, अंडे व मुर्गियों के उत्पादन के उत्पादन से संबंधित, से संबंधित, संबंधित। ओके दोस्तों, तो याद रहेगा ना, हमारी हमारी दोस्तों एक मुर्गी 55 से पैंसठ अंडे, और वहीं साथियों अमेरिका की एक मुर्गी लगभग देती है दो सौ पंचानवे अंडे। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों हम लोग कितना पीछे हैं। दोस्तों आगे देखिए क्या है, आगे है सुनहरी क्रांति, तो जिसको हम कहते हैं गोल्डन रेवोल्यूशन, सुनहरी क्रांति। साथियों क्या होता है ये क्रांति, तो सुनहरी क्रांति जो है इसको हम कहते हैं गोल्डन रेवोल्यूशन। बहुत से लोग ऐसे हैं जो सुनहरी क्रांति में और दोस्तों और जो है आपके पीली क्रांति में कंफ्यूज रहते हैं दोस्त। यहाँ दोनों अलग अलग हैं दोस्तों। जो यहाँ पर सुनहरी क्रांति दोस्तों होती है ना, कहते हैं इसका जो है सेब, साथियों स्पेशली जो बागवानी की दोस्तों फसलें होती हैं, बागवानी फसलों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए। ओके साथियों, बागवानी मतलब जैसे जो फल होते हैं, जैसे मान लीजिए दोस्तों सेब, सेब है, सेब से लेकर के सेब, संतरा, केला, शहद, इन सब के दोस्तों उत्पादन में ये उसको बढ़ाता है दोस्त। कहते हैं बागवानी, बागवानी अर्थात सेब, केला, शहद, का उत्पादन। साथियों, इनका उत्पादन बढ़ाने के लिए हम लोग ये क्रांति करते हैं दोस्त। कौन सी क्रांति? तो कहेंगे बागवानी दोस्त। ओके ना? साथियों, बागवानी करते हैं। और देखिए साथियों, इसके बाद एक होती है दोस्तों रेनबो क्रांति। दोस्तों रेनबो क्या है? रेनबो रेवोल्यूशन, जिसको साथियों हम कहते हैं इंद्रधनुषीय क्रांति। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्त, कहते हैं इंद्रधनुषीय क्रांति, धनुषीय क्रांति, इसको हम कहते हैं रेनबो रेवोल्यूशन। अगर इस क्रांति पर बात करें ना, देखो रेनबो मतलब सात क्रांति दोस्तों, जो सातों अन्य क्रांतियाँ हैं दोस्तों, हरित है, पीली है, नीली है, लाल है, गुलाबी है, भूरी दोस्तों धूसर है। कहेंगे दोस्तों हरित है, लाल है, धूसर है, गुलाबी है, गुलाबी है, नीली है दोस्तों, नीली है, पीली है, काली है। कहेंगे सभी को लेकर चलने वाली, कहेंगे सभी क्रांतियों को साथ लेकर चलने वाली, को साथ बढ़ावा देने वाली, बढ़ावा देने वाली, बढ़ावा देने वाली जो क्रांति है, इसको हम कहते हैं दोस्तों, इसको हम कहते हैं रेनबो रेवोल्यूशन। दोस्तों इसको हम कहते हैं इंद्रधनुषीय क्रांति। साथियों बड़ा ही महत्वपूर्ण दोस्तों, बड़ा ही इंपॉर्टेंट ये रेवोल्यूशन होता है। दोस्तों इतने सारे पॉइंट्स साथियों हमने पढ़ लिए हैं, सारे पॉइंट्स आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण थे। कुछ इसी प्रकार से आप सभी के लिए कक्षाएँ निरंतर चल रही हैं बैच में। आप सभी को अगर बैच में जुड़ना है तो स्क्रॉल हो रहे नंबर से संपर्क करें दोस्तों, और फुल डेमो क्लासेस लेते हुए आप अपना एडमिशन सुनिश्चित और अवश्य कराएँ। मैं हमेशा आपको इसलिए बोलता हूं क्योंकि मेरा खुद का अनुभव है इस परीक्षा को बार-बार देने का, और इसीलिए मैं चाहता हूं कि भटकाव आपके पास ना हो, आपके साथ ना हो। अगर आप जुड़ रहे हैं तो निश्चित तौर पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं हम लोगों से पहले से, आप उन बच्चों से पूछिए कि किस तरह से पढ़ाई हो रही है, तो उन बच्चों से अपने आप आपको एक, एक साथियों एक आपको मैसेज मिलेगा, संदेश मिलेगा, और बच्चे खुद बताएँगे कि यहाँ किस प्रकार से हम लोग इस बैच में पढ़ रहे हैं। तो साथियों बहुत जल्दी मैं आपसे फिर से मिलूँगा। आज के लिए बस इतना ही, विदाई लेंगे आप सभी से। सभी को धन्यवाद, सभी को जय हिंद।